अस्सलाम students, welcome back to topic introduction to operating system. इससे पहले मैंने आपको बताया किस तरह से विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम की इंस्टॉलेशन होती है। I hope आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में भी आया होगा और आपने प्रैक्टिस भी की होगी। इस तरह से मैंने एम एस ऑफिस का आपको बताया और वीडियो में आपको समझाया कि किस तरह से एक एक स्टेप बाय स्टेप हम चलते हैं। अब हम जा रहे हैं एक अलग टॉपिक की तरफ जो कि है installation of antivirus. Students, antivirus की लेटर मीनिंग क्या है? किसी भी वायरस से बचाने के लिए कोई एप्लीकेशंस ईजाद करना या बनाना या उसको इंस्टॉल करना। इससे पहले होता क्या था विंडोज़ 10 से पहले कि जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम थे बहुत कमज़ोर थे सिक्योरिटी के लिहाज से, तो उनके लिए एक नई एप्लीकेशन डाली गई जो कि थी एंटीवायरस, जो मालवेयर फंक्शंस और हैकिंग से बचाते थे। ओके, एंटीवायरस का काम ये होता है कि आपकी सिक्योरिटी 110% रखे। सही है। मार्केट में कुछ एंटीवायरस चल रहे हैं, जैसे कि हम एग्जांपल लें, एवेस्ट हो गया, मैक मैक एफ हो गया और इस तरह से बहुत सारे हैं, ए वी जी भी है। तो ये कुछ एंटीवायरस हैं जो वन और टॉप लिस्टेड आते हैं, लेकिन इनकी सिक्योरिटी ज़रूरी आपको सिर्फ और सिर्फ अगर आप जाएं तो एम विंडोज़ सेवन में होती है या विंडोज़ एट में होती है। विंडोज़ टेन में आपको ज़रूरत नहीं ज़रूरत नहीं है इसकी, क्योंकि विंडोज़ टेन के बिल्ट इन जो ऑपरेटिंग सिस्टम्स होते हैं सिक्योरिटी के लिहाज से जो ड्राइवर्स होते हैं वो होते ही खुद इतने पावरफुल हैं कि दूसरी एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं है। इवन दो कि आप एंटीवायरस को इंस्टॉल करेंगे वो रिकमेंडेशन में नीचे आपको अलार्म दे देगा कि ये गलत गलत करिए आपने एप्लीकेशन इंस्टॉल। वजह यह है कि विंडोज़ हर दस दिन बाद, हर पाँच दिन बाद अपनी अपडेट लाती है सिर्फ और सिर्फ विंडोज़ को, आपके डॉक्यूमेंट्स को, आपकी फाइल्स को सिक्योर बनाने के लिए। ठीक है, तो security is our first priority. हर चीज़ पे सिक्योरिटी पहले आती है। आजकल अगर आप जाएं तो विंडोज़ सेवन में सबसे ज़्यादा हैकिंग हो रही है, तो और लोगों ने विंडोज़ सेवन को भी कम कर दिया यूज़ करना और सब प्रेफर करते हैं विंडोज़ टेन को, क्योंकि विंडोज़ टेन सो स्टूडेंट्स इसकी इंस्टॉलेशन इसलिए इंपॉर्टेंट होती है। सही है, आपको एडवाइस दूंगा कि इंस्टॉलेशन अगर आप कर रहे हैं तो एवेस्ट कर लें, एक अच्छा एंटीवायरस है, लेकिन आपको ये खुद एरर बहुत ज़्यादा प्रोवाइड करेगा। लेकिन काम यह है कि बस का आपकी सिक्योरिटी हंड्रेड परसेंट रखना। ओके, इंस्टॉलेशन पे हम नहीं जा रहे क्योंकि ये इतना ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है आपको इंस्टॉल करने के लिए। एवेस्ट लिखें गूगल क्रोम पर, पहली वेबसाइट आएगी उस पर आप क्लिक कर देगा, खुद ब खुद इंस्टॉलेशन होगी, आपको कुछ करना भी नहीं पड़ेगा। तो I hope students आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। आप फीडबैक दें हमारी और Thank you so much, अल्लाह हाफिज़।